Hello friends, welcome to knitting tutor. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ये डबल कलर का डिज़ाइन। देखिए, इसको आप cardigan में भी डाल सकते हैं, इसको आप बच्चों के स्वेटर में भी डाल सकते हैं। बहुत ही बिल्कुल इजी डिज़ाइन है ये। देखिए, चेक की तरह ये दिखेगा। आठ फंदों का डिज़ाइन है ये। ये वाला स्क्वायर हमारा पांच फंदों का है, ये वाला तीन फंदों का है, ये पांच फंदों का है। इस तरह से आठ आठ फंदों के मल्टीपल में आप इसमें फंदे रखेंगे और प्लस वन भी आप कर सकते हैं, प्लस फाइव भी कर सकते हैं, यानी एट के मल्टीपल फंदे में प्लस वन या प्लस फाइव, तो उसमें ये एडजस्ट हो जाएगा आराम से। प्लस वन रखेंगे तो ये देखिए इतना पार्ट बनेगा और ये इतना यहाँ तक आ जाएगा। प्लस फाइव करेंगे तो ये यहाँ तक का पार्ट बन जाएगा। तो ये आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं जितने फंदे आपके स्वेटर में हो, एट के मल्टीपल में या तो प्लस वन या तो plus five. Knitting tutor channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर क्लिक करें हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। देखिए, ये मैंने रखा है यहाँ एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, सोलह फंदे मेरे डिज़ाइन के हैं। ये प्लस वन मैंने इसमें किया है। अब यहीं से हम जो भी कलर से हम बना रहे हैं दूसरा कलर लगाएंगे, वो फर्स्ट सिलाई से ही हम लगाना शुरू करेंगे। आठ सिलाई का डिज़ाइन है ये और आठ ही फंदों का डिज़ाइन है। दो दो सिलाई हम दोनों कलर से करेंगे। पहला फंदा बिना बुना लेंगे, दूसरा फंदा वाइट कलर से बुनेंगे। एक फंदा बिना बुना लेंगे, एक फंदा बुनेंगे, एक फंदा बिना बुना लेंगे। पांच फंदे हमारे ये हो गए डिज़ाइन के। एक दो तीन, तीन फंदे ये हो गए, आठ फंदे ये कंप्लीट हो गए। अब फिर से यही रिपीट करेंगे जो हमने यहाँ किया। ये वाला फंदा बिना बुना लेंगे, इसको बुनेंगे, ये बिना बुना लेंगे, इसको बुनेंगे, ये बिना बुना लेंगे और तीन फंदे हम ये सीधे बुनेंगे, ये वाला फंदा बिना बुना लेंगे। इसी तरह से हम ये, ये पांच फंदे, ये तीन फंदे, ये पांच फंदे, इसी को बार बार रिपीट करते जाएंगे। अब आ गए हम इसकी उल्टी सिलाई पर। उल्टी सिलाई से देखिए जो हमने बिना बुने लिए हैं उल्टी सिलाई में भी हमें वो फंदे बिना बुने ही लेने हैं। ये ऐसे ही ले देंगे। ये तीन फंदे हैं, उल्टी सिलाई बुन रहे हैं हम, ये उल्टे ही बुनने हैं, ये बिना बुना लेंगे। लेकिन जो हमारे ये सिंगल सिंगल फंदे हैं ये हम उल्टी सिलाई में सीधे फंदे बुनेंगे, रॉन्ग साइड से बुनेंगे लेकिन सीधे बुनेंगे।
एक सीधा, फिर धागा आगे ले लेंगे, ये फंदा बिना बुना लेंगे, धागा पीछे लेंगे, एक फंदा सीधा, ये वाला फंदा बिना बुना लेंगे और ये तीन फंदे उल्टे, सिंगल सिंगल फंदे हमें रॉन्ग साइड से उल्टे बुनने हैं। ये बिना बुना लिया, रॉन्ग साइड से बुन रहे हैं लेकिन सीधे बुनने हैं ये वाले दोनों वाइट। एक फंदा सीधा, फिर धागा आगे करके ये बिना बुना, धागा पीछे लेंगे, फिर ये बुन लेंगे। ये फंदा हमने बिना बुना ले लिया। ये हो गई हमारे डिज़ाइन की दो सिलाई। दो सिलाई हमने वाइट से कर ली। अब अगली दो सिलाई हम ब्लैक कलर से करेंगे। ब्लैक कलर में हमें ये पांच फंदे पूरे एक ही कलर से बुन देने हैं। ये देखिए, ये पांच फंदे हमने इसी कलर से बुन दिए। अब ये वाले तीन फंदे हम बिना बुने लेंगे। जो वाइट कलर के तीन फंदे हैं इनको बिना बुने लेंगे और जो सिंगल सिंगल फंदे हैं वो हम ब्लैक कलर से बुन देंगे। ये बुन दिए, ये तीन फंदे बिना बुने ले लेंगे और एक फंदा फिर ये लास्ट में बुन देंगे। अब हम फिर इसकी उल्टी सिलाई पर आ गए। तीसरी सिलाई हमने ये कर दी है, ये चौथी सिलाई है हमारे डिज़ाइन की। अब हम ये उल्टी तरफ हैं, लेकिन हमें ये वाले फंदे हम बिना बुने ही लेंगे उल्टी साइड में, और जो ये फंदे हैं सारे जो जो हमने बुने हैं उनको हम सीधा बुनेंगे। उल्टी सिलाई है लेकिन बुनेंगे हम सीधा। धागा आगे लेंगे, एक दो तीन, तीन फंदे उल्टे बुन लेंगे। एक, ये वाले फंदे हम धागा पीछे लेंगे, एक दो तीन चार पाँच, धागा आगे लेंगे, एक दो तीन, एक दो तीन चार पाँच। ये देखा आपने, ये मैंने बिना बुने लिए और ये मैंने सब सीधे बुने। अब ये चार सिलाई हमारी कंप्लीट हो गई। पांचवी सिलाई हम फिर वाइट से करेंगे। दो दो सिलाई, दो दो सिलाई के बाद ही हमें ये कलर चेंज करना है। ये वाला फंदा हम बिना बुना लेंगे, जैसे कि हमने फर्स्ट सिलाई बुनी थी, ये वाली सिलाई हमें उसी तरीके से बुननी है। पहला फंदा बिना बुना ले लिया, ये बुन लिया, ये बिना बुना लिया, ये बुन लिया, ये बिना बुना लिया। पहली सिलाई हमने इसी तरह से की थी। ये वाले तीन फंदे फिर ये बिना बुना लेंगे, एक बुनेंगे, एक बिना बुना लेंगे, एक बुनेंगे और ये ऐसे ही लेंगे। और ये तीन फंदे हम बुन लेंगे और ये बिना बुना लेंगे। देखिए ब्लैक कलर से हम के फंदे हमने सारे बिना बुने लिए हैं और वाइट कलर के हमने बुन लिए हैं। अब ये छठी सिलाई आ गई हमारी। छठी सिलाई हमें सेकंड सिलाई के जैसे करनी है। ये वाले हम उल्टी तरफ से बुन रहे हैं वाइट कलर के फंदे, तो उल्टे बुनेंगे। जो बिना बुने लिए हैं वो ऐसे ही लेंगे, धागा पीछे लेंगे और ये सीधा बुनेंगे। जो सिंगल फंदे हैं उल्टी तरफ से वो सीधे बुनेंगे और जो तीन फंदे एक साथ हैं उनको हम उल्टी तरफ से बुनेंगे, लेकिन उल्टा ही बुनेंगे। ये हो जाएंगे हमारे छह सिलाई। अब हमें दो सिलाई बिल्कुल सादी बुननी है और ये दोनों सिलाई हमें सीधी ही बुननी है, इसमें कोई भी सिलाई उल्टी नहीं बुनेंगे। हमें सीधी साइड से बुनेंगे तो भी सीधी ही बुनेंगे और उल्टी साइड से बुनेंगे तो भी सीधी ही बुनेंगे, लेकिन ब्लैक कलर से बुनेंगे। इसमें कोई भी फंदा हमें वाइट कलर से नहीं बुनना है। ये सिलाई पूरी सीधी बुन लेंगे। ये देखिए ये सिलाई सीधी बुन दी। ये हमारी सीधी सिलाई थी तो हमने सीधी बुनी। अब हम उल्टी सिलाई पर हैं तो उल्टी सिलाई में भी हम ये सीधी ही बुनेंगे पूरी सिलाई। इस तरह से हम ये सिलाई कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए ये हमने बना लिया है। आठ सिलाई हमारी कंप्लीट हो गई और ये डिज़ाइन भी कंप्लीट हो गया। अब आगे हमें यही डिज़ाइन रिपीट करना है, सिर्फ हर बार हमें इसकी जगह चेंज करनी है। जो ये तीन फंदों वाला डिज़ाइन है वो यहाँ आ जाएगा और जो ये पांच फंदों वाला डिज़ाइन है वो यहाँ आ जाएगा। सिर्फ जगह चेंज होगी, मेथड बिल्कुल यही रहेगा। तो मैं एक बार शुरू करके दिखा देती हूँ आपको कि शुरू कैसे करना है। यहाँ हम लेंगे पहला फंदा बिना बुना लेंगे और तीन फंदे सीधे बुन लेंगे। देखिए ये पांच फंदों के जो हमारे डिज़ाइन के पांच फंदे हैं उनके बीच के जो तीन फंदे हैं वो हमें सीधे करने हैं। अब हम ये वाले फंदों पे डिज़ाइन बनाएंगे। ये वाला फंदा बिना बुना ले लेंगे, एक एक फंदा बुनेंगे, फिर एक बिना बुना लेंगे, एक बुन लेंगे, एक बिना बुना लेंगे और उसके बाद तीन फंदे सीधे बुनेंगे।
ये वाला फंदा बिना बुना लेंगे, एक फंदा बुनेंगे, एक बिना बुना लेंगे, एक बुनेंगे, ये बिना बुना लेंगे। इस तरह से ये देखिए आप यही डिज़ाइन जो हमने पहली सिलाई में बुना था वही डिज़ाइन यहाँ रिपीट हुआ है, लेकिन बस इतना फ़र्क है कि पहले तीन फंदे ये यहाँ थे और अब ये तीन फंदे यहाँ हो गए। डिज़ाइन बिल्कुल इसी तरीके से बनेगा। अब उल्टी सिलाई में हम ये फंदे सीधे बुनेंगे, ये उल्टे बुनेंगे, जो ब्लैक है वो बिना बुने लेंगे। इस तरह से हम इस डिज़ाइन को रिपीट करेंगे। देखिए एक के बाद एक इसके ऊपर ये, उसके ऊपर वैसे डिज़ाइन करते हुए हम यही बुनते जाएंगे। उम्मीद है आपको ये समझ आ गया होगा। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। Thank you.